नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल पर। आज का चर्चा के विषय है कि बहुत से जातकों को देखते हैं कि उनके पास बहुत से बहुत पैसे रहते हैं और कुछ लोगों को पास ज़िंदगी भर पैसों की तंगी होती है। आखिर क्यों? बहुत लोग कहते हैं कि पैसे तो बहुत आते हैं लेकिन मेरे पास रुकते नहीं हैं। आखिर क्यों नहीं रुकते पैसे? ऐसे कौन से निशान हथेली पर हैं जो पैसे के आपके हाथ में स्टोर होने नहीं देते? हाथों में मुख्य रूप से जो है आयु रेखा होती है। सबसे पहले लोग आयु रेखा को देखते हैं। ये हृदय रेखा होती है और ये हमारी मस्तिष्क रेखा होती है। उसके अलावा एक रेखा ये भाग्य रेखा होती है, जो अलग अलग जातक के अलग अलग तरह के भाग्य रेखा पाए जाते हैं। तो शुक्र पर्वत शुक्र पर्वत को प्रेम से, प्रेम संबंध से जोड़कर देखा गया है। इन शुक्र पर्वत पर अक्सर हम देखते हैं बहुत सारी रेखाएँ होती है, आड़ी, तिरछी। तो ये रेखाएँ क्या निरूपित करती है? अगर किसी जातक के शुक्र पर्वत पर इस प्रकार से, इस प्रकार से अगर रेखा हो, खड़ी रेखा की बात हम कर रहे हैं, तो ऐसे जातक के पास पैसे ज़रूर रहते हैं। ऐसे जातक अपना अर्न किया हुआ धन को बचाने में सफल हो जाते हैं। ये जितना भी पैसे कमाए, ये तो पैसे कितने कमाएँगे, ये इसकी शनि की स्थिति, इनकी भाग्य रेखा और अन्य पर्वत की स्थिति बताएगी। लेकिन ये जो पैसे कमाते हैं, पैसे जो ये अर्न करते हैं, उनको बचाना, बचाने में ऐसे जातक बिल्कुल सफल रहेंगे। ये बहुत हद तक अपने आप पास में पैसा हमेशा स्टोर करेंगे और यहाँ तक कि दूसरे लोगों को ये पैसे से मदद भी करेंगे, इनके पास जो पैसा रहेगा। लेकिन इसी में जब हम दूसरी स्थिति देखते हैं तो ऐसी रेखा के साथ साथ बहुत सारे जातक पे हम देखते हैं इस प्रकार की रेखाएँ नज़र आती है, इस प्रकार से रेखाएँ। ये रेखाएँ परेशानी को बतलाती है कि आपके जीवन में होने वाले परेशानियों को इंगित करती है कि समय समय पे आपके ये आयु के, अगर ये आयु रेखा को छू रही है तो पर आयु रेखा को काट देती है, तो ये आपको स्वास्थ्य संबंधी परेशानी और अन्य परेशानियों को बतलाता है। यही जब रेखा किसी जातक के हाथ में इस प्रकार से देखते हैं कि खड़ी रेखा रेखाएं भी है और पड़ी रेखाएं भी है, ये जाल का निरूपण करती है। ये जाल का निर्माण अच्छा नहीं माना जाता है। ये आपको पारिवारिक झंझट, घर परिवार में, कुटुंब से, रिलेशन में के साथ होने वाली समस्या को दर्शाता है। आपके पास पैसे तो आएंगे, पैसे बनेंगे, लेकिन ये समस्याएं आपका पीछा नहीं छोड़ेगी और आपके पास पैसे स्टोर नहीं हो पाएंगे, या फिर इतने पैसे नहीं आएंगे कि आप उसे बचा सकें, या पैसे भी आएंगे भी तो वो खर्च हो जाएंगे। ये पारिवारिक समस्या को, झंझट को ये दिखलाता है। अब है कि पैसे नहीं रुक पा रहे हैं, इसके एक छोटे से उपाय हैं जो आप कर सकते हैं कि आपके अगर पैसे नहीं रुकते हैं तो आप शुक्रवार के दिन पीपल पेड़ के नीचे एक मुट्ठी शक्कर, आप गुड़ भी ले सकते हैं, आप सात से आठ शुक्रवार आप जो है पीपल के नीचे इसे चढ़ा दें तो आपकी स्थिति कुछ न कुछ बेहतर ज़रूर हो जाएगी या बेहतर होनी शुरू हो जाएगी। और साथ में परिवार में आने वाले समस्या पर भी कमी आएगी। इस अंक में इतना ही, मिलते हैं अगले अंक में। धन्यवाद, नमस्कार।